क्लास सेकंड इंग्लीष एंड टुडे विल लॉर्न चैप्टर नाइन अब्रांड न्यू स्माइल ठेक है तो आज हम जो चैप्टर पढ़ेंगे हमारा नाइन अब्रांड न्यू स्माइल यानि एक दम नई स्माइल नई हंसी ब्रांड यानि एक नए जैसा एक दम जो अभी अभी ताजा बना हुआ हो ऐसा ब्रांड न्यू नई नया स्माइल यानि हंसी मुस्कान ठीक है तो यहां पे एक लड़की की बात है उसको हम देखेंगे देखो यहां पे लड़की है, है ना, it was seven o'clock in the morning, सुबह के साथ बजे थे, देखो seven o'clock साथ बजे थे सुबह के, ठीक है, आशा jumped out of her bed, आशा है, वो अपनी bed से उठ गई, वो सोई हुई थी और अपनी bed थी, वहां उससे उठ गई, she was very happy, वह बहुत खुश्ट थी, tomorrow was her birthday, कल उसका birthday है, उसका जन्म दिन है, her mother was going to throw a party for her, देखो कल उसका birthday है, और उसकी मम्मी है, उसके लिए party देने वाली है, ठीक है, going to यानि party रखने वाली है, उसके लिए arrange करने वाली है, आशा came into the dining room, आशा came यानि आई, into the dining room, वो dining room में आई, आशा, एक room होता है dining room, जहां पे सारा सामान पढ़ा रहता, टीवी वगेरा वगेरा, सब, आशा, good morning mother, आशा बोली, आशा says, good morning mother, mother, mother says, good morning आशा, have your breakfast and then go to school, ममी ने कहा, तुम अपना breakfast कर लो, सबह का नास्ता कर लो, और धेन उसके बाद school जाओ, आशा bit into a slice of toast, आशा ने toast का एक टुकड़ा लिया, मुँ में, ऐसे डांट से काटा और एक टुकड़ा मुँ में लिया, oh, oh, she cried out, oh, करके वो रोने लगी, cried out, चिला उठी, mother, look my teeth has gone all wobbly, ममी, देखो, और बोली, वो खुद बोली, आशा बोली, ममी, देखो मेरे डांट, सारे हिल रहे हैं, वोबली हो चुके हैं, हिल रहे हैं, don't worry, आशा's mother said, तुम चिंता मत करो, आशा की ममी ने कहा, it will fall out, वो जो डांथ है, टीथ है, जो हिल रहे है, वो गिर जाएगा अपने आप, but आशा was worried, but आशा है, वो चिंतित थी, उसको चिंता हो रही थी, what about my birthday party, मेरी birthday party का क्या होगा, मेरा दांत अभी हिल रहा है, तो कल party रखेंगे, उसका क्या होगा, she wondered, उसको थोड़ा आश्चर्य हो रहा था, she felt the wobbly tooth with the tip of her tongue, तो वो अनुभाव करने लगी, felt करने लगी, कैसे तो अपना जो जीव है, अपनी उस दांस पे फेर कर वो दांस हिल रहा था, वो उसको feel करने लगी, उसको लगने लगा गया, मुझ में जीव फिर ही डांस पे तो डांस हिल रहा था, ऐसा उसको मैसूस हुआ, she ran, वो दोड़ी, she jumped, वो कूद के मानने लगी, कूदने लगी, but the teeth, but the tooth did not fall out, पर tooth है, वो गिरा नहीं, वो वहीं था, वो दोड़ी, वो कुदने लगी, मगर कुछ भी ऐसा हुआ नहीं कि दांत उसका गिर जाए, जो हिलने वाला दांत था ना, वाबली tooth, वो गिरा नहीं, she told her friend Usha about her tooth, उसने अपने friend Usha को अपने tooth के बारे में बताया, दांत के बारे में बताया, Usha told her classmates, और Usha ने सारे classmates को बता दिया, आलोक said, आलोक ने कहा, don't worry, चिंता मत करो, we will tie a string round your wobbly tooth and tug at it, हम हैं, we will, यानि हम क्या करेंगे, tie a string around your wobbly tooth, हम तुमारा जो हिलने वाला दांत है, उसके उसके चारो और एक धागा बांद देंगे, string बांद देंगे, and उसको खीचेंगे, Oh no, cried Asha, Asha ने करे, Oh no, ना ना, ऐसा नहीं करना है हमको, Better still, said Balan, Balan ने कहा, इससे भी better करेंगे, We will tie a string round your tooth, the other end of the string, we will tie to the handle of a door, तो इससे भी अच्छा हम करेंगे, कि तुमारा जो नात है, उसके आसपास हम धागा बांदेंगे, string बांदेंगे, और उसका धागे का दूसरा end है, दूसरा छोर है, उसको हम door के handle पे बांदेंगे, then we will slam the door, और फिर हम door को क्या करेंगे, slam, धक्का देंगे, Oh no, cried Asha, Asha ने कार, Oh no, I would rather have my wobbly tooth, नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना है, इससे तो बहतर है, कि मेरा जो wobbly tooth है, हिलता डोलता, दांत वो वहीं रहे, वैसा ही रहे, At night, Asha got out in her bed in her school uniform, राद को क्या हुआ? At night, राद को, Asha got out into her bed in her school uniform, Her mother walked her up and asked her to change, देखो, राद को क्या हुआ? Asha ऐसा ही अपने जो डांत की चिंता में, school uniform पहन के सो गई थी, Her mother walked her up, उसको, उसकी ममी ने उसको उठाया, जगाया and ask her to change, और उसकी ममी ने कहा, तुम अपना uniform बदल लो, जो सो के, सो गई हो ना, uniform पहन के उसको बदल लो, Her start would not come off, Her, Her shirt would not come off, She pulled it up over her head with a jerk, देखो उसका shirt है, वो निकल नहीं रहा था, तो उसने क्या किया, एक दम जोर से खींचा उसको, जटका देखें खींचा, Head के उपर से, सिर के उपर से, As she did so, जैसा उसने ऐसा किया, जैसे the shirt got caught on the wobbly tooth, और उसका shirt है, जो wobbly tooth है, उसमें अटक गया, A white thing flew up and fell on the blue carpet, एक सफेद चीज है, हवा में उड़ी, flew up, हवा में उड़ी, and fell on the blue carpet, और blue carpet पे घिर गई, Did you lost anything, Asha? Did you lost anything, Asha? क्या तुमने कुछ गमा दिया, Asha? Asked her mother with a green, हसते हुए उसकी मम्मी ने पूचा, Asha's tongue mood or over to feel her tooth, Asha की जीब है, वो जो दान था उस पे मैसूस करने के लिए घूमने लगी, There was nothing there, और वहाँ पे कुछ नहीं था, She smiled at her mother, वो अपनी मम्मी को देखकर हसने लगी, smile करने लगी, It was a brand new smile, और उसकी smile एक brand new, नहीं हसी थी एक, क्योंकि नाद गिर गया था, वो जगह खली थी, अब वो चिंता उसको नहीं थी, कि पार्टी में क्या करूँगी, और वो brand new smile थी, ठीक है, और ये lecture हम, बाद में इसका question answer ये पढ़ेंगे,